नमस्कार। प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आप सब मन लगाकर पढ़ रहे होंगे व अपने स्वास्थ्य का भी पूरा ध्यान रख रहे होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं छठी कक्षा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत का दूसरा पाठ, बचपन।
यह पाठ लेखिका कृष्णा सोबती जी ने संस्मरण शैली में लिखा है। बच्चों, संस्मरण स्मृति यानी यादों के आधार पर लिखा गया आलेख होता है। लेखिका ने पाठ में अपने बचपन की कुछ यादें ताज़ा की हैं। साथ ही उन्होंने अपने पुराने समय और आज के समय में आए बदलावों के बारे में भी बताया है। तो बच्चों, प्रस्तुत है पाठ बचपन।
मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर ले जाऊँगी। मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ, तुम्हारी नानी भी, बड़ी बुआ भी, बड़ी मौसी भी। परिवार में मुझे सभी लोग जीजी कहकर पुकारते हैं। हाँ, मैं इन दिनों बहुत बड़ा बड़ा यानी उम्र में सयाना महसूस करने लगी हूँ। शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी। मेरे पहनने ओढ़ने में भी काफ़ी बदलाव आए हैं।
पहले मैं रंग बिरंगे कपड़े पहनती रही हूँ।
नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी। अब मन कुछ ऐसा करता है कि सफ़ेद पहनो, गहरे नहीं, हल्के रंग। मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशाकें पहनी हैं। पहले फ्रॉक, फिर निक्कर वॉकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे और अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते।
बचपन के कुछ फ्रॉक तो मुझे
अब तक याद हैं। हल्की नीली और पीली धारी वाला फ्रॉक, गोल कॉलर और बाजू पर भी गोल कफ, एक हल्के गुलाबी रंग का बारीक चुनटों वाला घेरदार फ्रॉक, नीचे गुलाबी रंग की फ्रिल। उन दिनों फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल और बालों में इतराते रंग बिरंगे रिबन का चलन था। लेमन कलर का
बड़े प्लेटों वाला गर्म फ्रॉक।
जिसके नीचे फर टंकी थी।
दो ट्यूनिक भी याद हैं, एक चॉकलेट रंग का और अंदर की कोटी प्याजी, दूसरा ग्रे और उसके साथ सफ़ेद कोटी। मुझे अपने मोजे और स्टॉकिंग भी याद हैं।
बचपन में हमें अपने मोज़े खुद धोने पड़ते थे।
वह नौकर या नौकरानी को नहीं दिए जा सकते थे। इसकी सख्त मनाही थी। हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगाते। धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके चमकाते। जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती। सर्वर, मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है। हालाँकि अब नई नई किस्म के शू आ चुके हैं। कहना होगा कि ये पहले से कहीं ज़्यादा आरामदेह हैं। हमें जब नए जूते मिलते, उसके साथ ही छालों का इलाज शुरू हो जाता। जब कभी लंबी सैर पर निकलते, अपने पास रुई ज़रूर रखते। जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर। हाँ हमारे तुम्हारे बचपन में तो बहुत फ़र्क हो चुका है। हर शनिचर को हमें ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता। यह एक मुश्किल काम था। शनिचर को सुबह से ही नाक में इसकी गंध आने लगती। छोटे शीशे के गिलास जिन पर ठीक खुराक के लिए निशान पड़े रहते, उन्हें देखते ही मितली होने लगती। मुझे आज भी याद है कि अगर हम ना पीते वह शनिवारी दवा तो कुछ ज़्यादा बिगड़ने वाला नहीं था। सेहत ठीक ही रहती। तुम्हें बताऊँगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। यहाँ तक कि बचपन की दिलचस्पियाँ भी बदल गई हैं। याद रहे, उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, रेडियो और टेलीविज़न नहीं थे। हमारे बचपन की कुल्फी आइसक्रीम हो गई है, कचौड़ी समोसा पैटीज में बदल गया है। शहतूत और फालसे और खसखस के शरबत कोक पेप्सी में। उन दिनों कोक नहीं, लेमनेड विम्टो मिलती थी। शिमला और नई दिल्ली में बड़े हुए बच्चों को वेंगर्स और डेविको रेस्टोरेंट की चॉकलेट और पेस्ट्री मज़ा देने वाली होती। हम भाई बहनों की ड्यूटी लगती शिमला माल से ब्राउन ब्रेड लाने की। हमारा घर माल से ज़्यादा दूर नहीं था। एक छोटी सी चढ़ाई और गिरजा मैदान पहुँच जाते। वहाँ से एक उतराई उतरते और माल पर कन्फेक्शनरी काउंटर पर तरह तरह की पेस्ट्री और चॉकलेट की खुशबू मन भावनी।
हमें हफ़्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी। सबसे ज़्यादा मेरे पास ही चॉकलेट टॉफ़ी का स्टॉक रहता। मैं चॉकलेट लेकर खड़े खड़े कभी ना खाती। घर लौटकर साइड बोर्ड पर रख देती और रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़े ले लेकर खाती। शिमला के काफल भी बहुत याद आते हैं। खट्टे मीठे, कुछ एकदम लाल, कुछ गुलाबी, रस भरी, कसमल, सोचकर ही मुँह में पानी भर आए। चेस्टनट एक और गजब की चीज़, आग पर भूने जाते और फिर छिलके उतार कर मुँह में।
चने ज़ोर गरम और अनारदाने का चूर्ण।
हाँ, चने ज़ोर गरम की पुड़िया जो तब थी, वह अब भी नज़र आती है। पुराने कागजों से बनाई हुई इस पुड़िया में निरा हाथ का कमाल है। नीचे से तिरछी लपेटते हुए ऊपर से इतनी चौड़ी कि चने आसानी से हथेली पर पहुँच जाएँ। एक वक्त था जब फ़िल्म का गाना चना ज़ोर गरम बाबू मैं लाया मज़ेदार चना ज़ोर गरम, यह गाना उन दिनों स्कूल के हर बच्चे को आता था। कुछ बच्चे पुड़िया पर तेज मसाला बुरकवाते। पूरा गिरजा मैदान घूमने तक ये पुड़िया चलती। एक एक चना पापड़ी मुँह में डालने और कदम उठाने में एक खास ही लय रफ्तार थी। छुटपन में हमने शिमला रिज पर बहुत मज़े किए हैं, घोड़ों की सवारी की है। शिमला के हर बच्चे को कभी ना कभी ये मौका मिल ही जाता था। हम जाने क्यों घोड़ों को कुछ कम तर करके समझते, उन पर हँसते थे। ननिहाल के घोड़े खूब हृष्ट पुष्ट और खूबसूरत, उनकी बात फिर कभी। शाम को रंग बिरंगे गुब्बारे, सामने जाखू का पहाड़, ऊँचा चर्च। चर्च की घंटियाँ बजती तो दूर दूर तक उनकी गूंज फैल जाती। लगता इसके संगीत से प्रभु यीशु स्वयं कुछ कह रहे हैं। सामने आकाश पर सूर्यास्त हो रहा है। गुलाबी सुनहरी धारियाँ नीले आसमान पर फैल रही हैं। दूर दूर फैले पहाड़ों के मुखड़े गहराने लगे और देखते देखते बत्तियाँ टिमटिमाने लगीं। रिज पर की रौनक और माल की दुकानों की चमक के क्या कहने।
स्कैंडल पॉइंट की भीड़ से उभरता कोलाहल। सर्वर स्कैंडल पॉइंट के ठीक सामने उन दिनों एक दुकान हुआ करती थी, जिसके शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। इसकी पटरियाँ, उस पर खड़ी छोटे छोटे डिब्बों वाली ट्रेन, एक और लाल टीन की छत वाला स्टेशन और सामने सिग्नल देता खंबा। थोड़ी थोड़ी दूर पर बनी सुरंगें। पिछली सदी में तेज रफ्तार वाली गाड़ी वही थी। कभी कभी हवाई जहाज़ भी देखने को मिलते। दिल्ली में जब भी उनकी आवाज़ आती, बच्चे उन्हें देखने बाहर दौड़ते। दिखता एक भारी भरकम पक्षी उड़ा जा रहा है, पंख फैलाकर। यह देखो, और वह गायब। उसकी स्पीड ही इतनी तेज लगती। हाँ, गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के साथ एक और ऐसी दुकान थी जो मुझे कभी नहीं भूलती। यह वह दुकान थी जहाँ मेरा पहला चश्मा बना था। वहाँ आँखों के डॉक्टर अंग्रेज़ थे। शुरू शुरू में चश्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा। छोटे बड़े मेरे चेहरे की ओर देखते और कहते, आँखों में कुछ तकलीफ़ है? इस उम्र में ऐनक, दूध पिया करो। मैं डॉक्टर साहब का कहा दोहरा देती। कुछ देर पहनोगी तो ऐनक उतर जाएगी। वैसे डॉक्टर साहब ने पूरा आश्वासन दिया था, लेकिन चश्मा तो अब तक नहीं उतरा। नंबर बस कम ही होता रहा। मैं अपने आप इसकी जिम्मेवार हूँ। जब आप दिन की रोशनी को छोड़कर रात में टेबल लैंप के सामने काम करेंगी तो इसके अलावा और क्या होगा? हाँ, जब पहली बार मैंने चश्मा लगाया तो मेरे एक चचेरे भाई ने मुझे छेड़ा। देखो देखो, कैसी लग रही है। आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की।
यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की।
मैं खींची कि मुझ पर यह क्यों दोहराया जा रहा है, पर शेर बुरा न था। जब वह चाय पीकर चले गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी हो गई। कई बार अपने आप को देखा, ऐनक उतारी, फिर पहनी, फिर उतारी, देखती रही देखती रही। सूरत बनी लंगूर की, नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ हाँ। मैंने अपने छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा। कुछ अजीब लगा, अच्छा भी और मजाकिया भी। तब की बात थी, अब तो चेहरे के साथ घुल मिल गया है चश्मा। जब कभी उतरा हुआ होता है तो चेहरा खाली खाली लगने लगता है।
याद आ गया वह टोपा, काली फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत। हाँ, इन दिनों शिमला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ। मैंने कई रंगों की जमा कर ली हैं। कहाँ दुपट्टों का ओढ़ना और कहाँ सहज सहल सुभीते वाली हिमाचली टोपियाँ।
कैसा लगा पाठ? बच्चों, पाठ में हिमाचली टोपियों का उल्लेख आया है ना? क्या आपने कहीं और भी ऐसी टोपियाँ देखी हैं? जरा कुछ विशिष्ट व्यक्तियों के चित्र देखते हैं। अरे, हिमाचली टोपी तो हमारे राष्ट्रपति जी को भी पसंद है। बच्चों, हमारे देश में लगभग हर राज्य या समुदाय की खास पहचान होती है उनकी टोपी या पगड़ी। देखिए, भारत अपनी संस्कृति और पहनावे के मामले में कितना समृद्ध है। बच्चों, हमें भी अपनी परंपराओं को सदैव जीवित रखना है और जब हम किसी विशेष अवसर पर अपनी पारंपरिक टोपी या पगड़ी पहनते हैं ना, तो अलग सा ही गौरव अनुभव होता है। एक बात और बच्चों, पाठ में जिस सुंदर शहर शिमला की बात आई है ना, उसे पहाड़ों की रानी भी कहा जाता है। यहाँ सर्दियों में बहुत बर्फ़ पड़ती है। दूर दूर से लोग यहाँ घूमने आते हैं। जो लोग घूमने जाते हैं, उन्हें पता क्या कहते हैं? पर्यटक, सैलानी। शिमला आज भारत के राज्य हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। और हाँ, जब भारत पर अंग्रेज़ों का राज था, तब गर्मियों में शिमला ही भारत की राजधानी होता था। इन चित्रों से भी आप अनुमान लगा सकते हैं कैसा था शिमला पहले। चलिए अब मानचित्र पर देखते हैं, आखिर इतना सुंदर स्थान है कहाँ? शायद यहाँ होगा, समुद्र के किनारे। नहीं नहीं, शिमला में तो बर्फ़ पड़ती है, तो ये यहाँ ऊपर हिमालय की तरफ़ होगा। हाँ, गुजरात, उत्तर प्रदेश, नहीं नहीं, और ऊपर ये रहा हिमाचल प्रदेश और ये है हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला।
तो प्यारे बच्चों, कैसा लगा आपको ये पाठ? कहीं ना कहीं आपके अपने बचपन से जुड़ रहा है ना? चलो, अब देखते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर। सबसे पहले हम पाठ्य पुस्तक में पूछे गए प्रश्नों के विषय में जानेंगे और फिर पाठ में से उनके उत्तर जानेंगे। तो पहला प्रश्न है, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या क्या करती थी? तो इसका उत्तर है, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह अपने मोजे खुद धोती थी। अब ये मोजे क्या होते हैं?
कुछ लोग इन्हें जुराबें भी बोलते हैं।
और फिर लेखिका जूतों को पॉलिश करके उन्हें ब्रश या कपड़े से चमकाती थी, क्योंकि उनके घर में नौकर या नौकरानी से यह काम करवाने की सख्त मनाही थी। आपको मालूम है बच्चों, हमारे संस्कृति में बड़ों से जूते साफ करवाना बुरा माना जाता है। तो बच्चों, दूसरा प्रश्न पढ़ते हैं। तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। इस बात के लिए लेखिका क्या-क्या उदाहरण देती हैं? इस प्रश्न के उत्तर में हम फिर से लेखिका के बचपन में लौट जाएंगे। उन्होंने बहुत सी बातें बताई ना कि उनके बचपन में क्या-क्या होता है। तो चलिए वहां से उदाहरण लेते हैं। लेखिका अपने बचपन के समय में बताती हैं कि उन दिनों रेडियो या टेलीविज़न की जगह कुछ घरों में ग्रामोफोन होते थे। पहले कुल्फी होती थी, अब आइसक्रीम है। पहले का कचौड़ी समोसा अब पैटीज में बदल गया है। फालसे और खसखस के शरबत के स्थान पर कोक और पेप्सी आ गए हैं। ये हमने पाठ में पढ़ा ना कि विम्टो और लेमनेड उनके ज़माने में हुआ करता था। तो आज भी बहुत सी चीज़ें बदल गई हैं। और क्या-क्या है नई चीज़ें बताइए। आप अपने माता-पिता से पूछ के भी ये बातें जान सकते हैं कि उनके समय में क्या-क्या चीज़ें मिलती थी और आपके समय में क्या मिलती हैं। ठीक है, आप पक्का पूछिएगा कि क्या उनके समय में बर्गर और पिज़्ज़ा मिलता था कि नहीं। ठीक है बच्चों, चलिए हम तीसरे प्रश्न पर चलते हैं। तो तीसरा प्रश्न है, पाठ से पता करके लिखो कि लेखिका को चश्मा क्यों लगाना पड़ा। अब ये चश्मा तो जानते हो ना सब बच्चे, ऐनक, ठीक है? चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उन्हें क्या कहकर चिढ़ाते थे?
बहुत से बच्चे आज भी चिढ़ाते हैं।
क्या ऐसा करना सही है? सोचो। नहीं ना, क्योंकि चश्मा तो बहुत बड़ी ज़रूरत है आज के समय की। अगर आंखें कमज़ोर हैं और अगर चश्मा ना लगाएं तो बहुत नुकसान हो सकता है, वो बच्चा पढ़ने में पिछड़ सकता है, है ना? तो चश्मा लगाना अगर किसी की ज़रूरत है तो उसे चिढ़ाना गलत बात है। तो चलो इसका उत्तर जानते हैं। लेखिका को चश्मा इसलिए लगाना पड़ा क्योंकि वो दिन की रोशनी की बजाय रात में टेबल लैंप के सामने बैठकर पढ़ती थी, जिससे उनकी नज़र कमज़ोर हो गई थी। इसी कारण उन्हें चश्मा लगाना पड़ा। उनके चचेरे भाई उन्हें ये कहकर चिढ़ाते थे कि आंख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, ये नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की। ठीक है बच्चों, अब हम चौथा प्रश्न करते हैं। प्रश्न है, लेखिका बचपन में कौन-कौन सी चीज़ें मज़े लेकर खाती थीं? उनमें से कुछ प्रमुख फलों के नाम लिखो। तो इसका उत्तर है, लेखिका बचपन में चॉकलेट को बड़े मज़े लेकर खाती थी, लेकिन वो चना जोर गरम की बात याद है जो उन्होंने बताई थी, वो भी बड़े मज़े से खाती थी। ठीक है, और क्या खाती थी? चूर्ण खाती थी। ठीक है, और उन्हें शिमला के खट्टे मीठे काफल, रसभरी, कसमल, चेस्टनट आदि फल भी बहुत पसंद थे। ठीक है बच्चों, तो ये तो चार प्रश्न थे आपकी पाठ्य पुस्तक में से। क्यों ना हम कुछ मज़ेदार प्रश्न और कर लेते हैं। शुरू करें। पहला प्रश्न, तो प्रश्न है, लेखिका के बचपन में ग्रामोफोन, घुड़सवारी, शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल और हवाई जहाज़ की आवाज़ें ही आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें थीं। आज क्या-क्या आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें तुम्हें आकर्षित करती हैं? उनके नाम लिखो।
तो बच्चों, ये आश्चर्यजनक क्या होता है? आश्चर्यजनक होता है जिन चीज़ों को देखकर हमें हैरानी हो, आश्चर्य में पड़ जाएँ, ठीक है, जो हमें कमाल की लगे, जिनके बार बार देखने का मन करे। तो आश्चर्यजनक आधुनिक आधुनिक मतलब मॉडर्न, नए आविष्कार, विज्ञान के नए आविष्कार। तो हम उसका उत्तर जानते हैं। लेखिका ने तो अपने बचपन के बारे में बता दिया कि उन्हें क्या अच्छा लगता था, कौन सी चीज़ें आश्चर्यजनक लगती थी। तो हम अपना बताते हैं। आजकल हमें mobile phone, computer, television, internet, jet विमान, अंतरिक्षयान, रोबोट आदि आधुनिक चीज़ें बहुत आकर्षित करती हैं। वैसे तो अब दुनिया में बहुत तरह की आधुनिक चीज़ें आ चुकी हैं। ये सब चीज़ें छोटे बच्चों को बहुत आकर्षित करती हैं। ठीक है बच्चों, अब चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, परिवार में लेखिका को सब लोग क्या कहकर पुकारते थे? तो बच्चों याद करो जरा, क्या कहकर पुकारते थे? परिवार में लेखिका को सब लोग जीजी कहकर पुकारते थे। ये आदर सूचक शब्द है जीजी। चलिए अब हम तीसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। लेखिका के अनुसार हम उन्हें क्या कहकर बुला सकते हैं? हम मतलब हम सब, बच्चे भी बड़े भी, ठीक है? तो क्या कहकर पुकार सकते हैं? वैसे तो वो बच्चों को संबोधित कर रही हैं। तो उत्तर है, लेखिका के अनुसार हम उन्हें बड़े ही प्यार से दादी, नानी, बुआ या मौसी कहकर बुला सकते हैं। ठीक है, ये कितने प्यार भरे रिश्ते हैं ना ये, इसीलिए लेखिका ने इनका नाम लिया। तो हमारा अगला प्रश्न है, चौथा प्रश्न, लेखिका को सयाना महसूस कब होने लगा था और क्यों होने लगा था? सयाना का क्या मतलब होता है? बड़ा बड़ा लगना, ठीक है, थोड़ा बड़ी उम्र का महसूस होना। तो इसका उत्तर है, लेखिका को सयाना महसूस इसलिए होने लगा था क्योंकि उनकी काफ़ी उम्र हो गई थी। काफ़ी उम्र हो जाना मतलब थोड़ा बुढ़ापे की ओर कदम रखना, और उनके पहनने ओढ़ने में भी काफ़ी बदलाव आ गए थे। अच्छा, कौन से बदलाव आए थे बताओ?
अब उन्हें गहरे रंगों की अपेक्षा हल्के और सफ़ेद रंग पसंद आने लगे थे।
अब चलते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। ये हमारा अंतिम प्रश्न है, ठीक है, और ये भी बड़ा मज़ेदार और आसान है। तो पांचवा प्रश्न है, लेखिका को कौन सी टोपियां पसंद हैं? हमने पाठ के अंत में पढ़ा है, कुछ याद आया? कौन सी टोपियां पसंद हैं? हाँ, बिल्कुल ठीक सोचा आपने, लेखिका को हिमाचली टोपियां पसंद हैं। उन्हें दुपट्टे की बजाय सिर पर हिमाचली टोपी रखना, पहनना बहुत अच्छा लगता था। ठीक है बच्चों, ये तो हो गए प्रश्न। अब हम सही या गलत ये कर लेते हैं। मज़ेदार सा अभ्यास है, बहुत मज़ा आएगा। चलिए तो प्यारे बच्चों, सही या गलत का पहला वाक्य है, ध्यान से सुनना। लेखिका का बचपन शिमला में गुजरा था। बताओ सही या गलत? सोचो सोचो। हाँ, बिल्कुल सही सोचा, इसका उत्तर सही है। लेखिका का बचपन शिमला में ही गुजरा था। चलिए दूसरा वाक्य ध्यान से सुनो। लेखिका बचपन में अपने मोजे धोने के लिए नौकरों को दिया करती थी। हाँ जी, बिल्कुल सही सोचा। गलत, वह अपने मोजे खुद धोती थी। चलिए तीसरा वाक्य है, लेखिका को बचपन में चॉकलेट पसंद थी। बताओ क्या होगा इसका उत्तर? सही, बचपन में लेखिका को सच में चॉकलेट बहुत पसंद थी और वो मज़े लेकर खाती थी। चलिए बढ़ते हैं चौथे वाक्य पर। शिमला मॉल से ब्राउन ब्रेड लाने के लिए लेखिका के भाई बहनों की ड्यूटी लगती थी। बताओ सही है या गलत? सोचो। बिल्कुल सही, वो पैदल जाते थे ब्राउन ब्रेड लेने के लिए। चलिए पांचवा वाक्य, लेखिका को बचपन में ही चश्मा लग गया था। क्या ये सही है? हाँ, ये वाक्य भी सही है, उनको बचपन में ही चश्मा लग गया था। छठा वाक्य, लेखिका को हर शनिवार ऑलिव ऑयल पीना पड़ता था। क्या ये सही है?
हाँ, बिल्कुल सही। उन्हें ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले वाक्य की ओर। लेखिका को बूट पॉलिश करना अच्छा नहीं लगता था। क्या ये सही है? नहीं, लेखिका को बूट पॉलिश करना अच्छा लगता था, जबकि वाक्य में बोला गया है अच्छा नहीं लगता था, तो ये गलत हो गया। चलो अब बढ़ते हैं अगले वाक्य की ओर। लेखिका ने आईने के सामने खड़े होकर अपने चचेरे भाई का टोपा उठाया। बताओ, सही या गलत? गलत है, वो टोपा चचेरे भाई का नहीं था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगले वाक्य की ओर। लेखिका उन दिनों शिमला में सिर पर टोपी लगाना पसंद करती थी। सही या गलत? सोचो सोचो। हाँ, बिल्कुल सही सोचा आपने, ये वाक्य सही है। और आपको ये भी पता है कौन सी टोपी लगाना पसंद करती थी? हिमाचली टोपी लगाना पसंद करती थी। अब चलते हैं आखिरी वाक्य की ओर। तो हमारा अंतिम वाक्य है, लेखिका के पास कई रंगों की टोपियां थीं। क्या ये सही है? हम्म, सोचो। हाँ, बिल्कुल सही। उनके पास बहुत से रंगों की हिमाचली टोपियां थीं। तो प्यारे बच्चों, कैसा लगा ये पाठ? मुझे आशा है ये पाठ आपको बहुत मज़ेदार लगा होगा। बच्चों, अब आपसे विदा लेने का समय आ गया है, तो मिलते हैं नई वीडियो में नए पाठ के साथ। धन्यवाद।